मेरा नाम अबदुल राशद और आप देख रहे हैं इंडियन बजट गेमर आज के स्वीड में दोस्तों लोग बात करने वाले हैं लैप्टॉप के एक्स्टरनल ग्राफिक्स कार्ट के बारे में आप में से कई सारे लोग की रिक्वस्ट मेरे पास आया थी कि भाईया इस ची की एपसाइट से कोई चीज रिव्यू करूं तो मैंने सोचा यह एक बहतरीन ओपॉर्चुनिटी है कि इस प्रोड़क्त को रिव्यू किया जाए आज किस फीड में बेसिकली हम लोग इसी डॉक के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे आपको इसे लेना चाहिए क अब यहां पर जो लोग इस फीड में नए है मैं उनको शॉर्ड में बताना चाहता हूं कि यहां पर आज में बात क्या करने वाले नॉर्मली आपने से कعी सारो लोग के पास लैप टॉप होंगे और आपने हो सकता हूँ लैप टॉप पर गेम ज़रूर के ले होंगे लैप टॉप का बेसिकली जो गेमिंग पर्फॉरमेंस होता वो उतना अच्छा नहीं होता है हाला कि अब तो dedicated gaming laptop भी आने लगे हैं पहले ऐसा scene नहीं था तो यहाँ पर अब laptop का gaming performance इंप्रूफ करने के लिए हम लोग external dock लेते हैं मतलब कि external dock खरीद लेते हैं उसको laptop से connect करते हैं उसमें graphics card लगाके तो laptop को लगता है कि मेरे अंदर नया graphics card लग गया है तो तब आपको जो gaming performance मिलती है वो काफी improve हो जाती है तो कुछ इसी तरीके से laptop का GPU dock काम करता है अब आज के market में तीन तरीके के dock available है पहला होता है network card वाला मतलब कि आपको card मिलता है जो कि पुराने वाले laptop में लग जाता है दूसरा type होता है कि आपको laptop को खुलना पड़ता है wifi card हटा कर उस जगा पर रगाना पड़ता है पर last type होता है वो होता है m.2 interface वाला हाला कि thunderbolt वाला भी आता है उसको मैं cover यहाँ पर नहीं करूँगा बट बिफोर दाइट इस वीडियो इस पॉंसर बाइजी पीजी सॉलूशन डाट इन इजी पीजी सॉलूशन एक ऐसी वेबसाइट है जहां पर जाकर आप PC पार्ट कैसी कि प्रोसेसर, motherboard, RAM को आप बहुत चीप प्राइस में खरी सकते हैं यहाँ पर जो आपको pricing मिलती है वो बहुत ही कम है अगर आप compare करें दूसरी popular website से वैसे इजी पीजी सॉलूशन और thermal technique को लाब करके एक giveaway भी host किया हुआ है तो वीडियो के description में giveaway का link और इनकी website का link दिया हुआ है आप मेंसे तो लोग interested है जाकर check कर सकते हैं 90% of the time जिस GPU dock की आपको जुरुत पड़ेगी उसी को ही मैंने इस वीडियो पे feature किया है तो यह बहुत पुराना laptop आपने लिया नहीं होगा और बहुत नया laptop आपके पास होगा नहीं तो जो एक variety वश्ती उसी को ही मैंने cover किया है इस GPU dock को आप currently खरीच सकते हैं 3300 रुपएका वैसे अगर कोई coupon code available होगा तो मैं वीडियो के description में आपको बता दूँगा installation दोस्तों इस चीज का laptop में बिल्कुल simple है आपको कुछीदों के जुरुत पड़ेगी आपको आपका laptop, एक GPU dock, एक graphics card और एक power supply की अब आपको यहाँ पर बस करना ही है कि अपने laptop की backplate कोलनी है 90% टाइम आपका wifi card यहीं पर होता है लेकिन कभी कभी आपको होता है कि laptop का keyboard भी हटाना पड़ता है उसके पीछे भी wifi card हो सकता है एक बर जब आपने laptop की backplate को खोल लेंगे तो पीछे ही आपको wifi card मिल जाएगा उसमें दो छोटे छोटे तार लगें उसको unplug कर लेना है और एक screw खोलते साथ ही आपका wifi card बाहर आ जाएगा अब आपको यहाँ पर dock के साथ एक छोटी सी wire मिल जाती है जो कि HDMI cable है जो कि wifi card की जगा पर लग जाएगी एक बर जब आप HDMI cable अपने laptop पे लगा लें तो उस HDMI cable को dock से लगाना है अपनी power supply में 2-3 connection करने हैं जैसे कि मैंने इस वीडियो पर किया है और dock पर अपना graphics card लगा देना है यहाँ पर मैंने आपको समझाने के लिए केवाल 750 Ti लिया है जो कि power भी कम consume करता है और हमारे laptop के performance को bottleneck भी नहीं करेगा एक बार जब आपके सारे connection हो जाए तो laptop को on करने on करने से पहले ही आपको जाना है BIOS में और यहाँ पर network boot को disable कर देना है इससे हो गई है कि आपके hardware में कोई mismatch नहीं होगा और आप अपने external graphics card को अराम से use कर सकते हैं laptop पे और एक बार जब सारे connection हो जाए और आपका laptop boot हो जाए तो आपको बस GPU के driver निकालने है अब यहाँ पर यह चीज़ देस्ट करने के लिए कि आपके laptop पे graphics card चल रहा है की नहीं आपको उसका performance मिल रहा है की नहीं हमने यहाँ पर कुछ games देलाए है और हमें सच में काफी बड़ा improvement भी देखने को मिला जहाँ हमें GTA 5 पे पहले 40-45 fps मिलते थे अब वही पर हमें 80-85 fps मिलने लगें तो आप देख सकते हैं काफी बड़ा jump में मिल गया है मैं बता दू आपको यहाँ पर कि मेरे laptop का जो configuration है वो already बहुत weak है जहाँ पर dedicated मुझे 720M GPU मिला है overall अगर बात करें conclusion के बारे में क्या यह आपको लेना चाहिए क्या यह आपको नहीं लेना चाहिए आपको करना क्या चाहिए पहली चीज़ तो यह है कि इसको लेने के बाद laptop की definition change हो जाती है laptop बना होता है portability को देखते हुए एक बाद जब आप यह सब तीन जहम लगा देते हैं laptop पे तो laptop portable नहीं रह जाता और इनकेस अगर आपको laptop को move बरना पड़ेगा तो आपको इस सारे connection हटाने पड़ेंगे वापिस से दूसरी चीज़ आपके mind में curiosity आपके पास पैसा है आप देखना चाहते हैं कि कैसा performance मिलेगा तो हाँ आप ले सकते हो आपने laptop पर try कर सकते हो कोई problem नहीं है एक चीज़ यहाँ पर मैं आपको और mention कराना चाहूंगा आपके GPU को जो actual performance है उसका 70% ही आपको performance यहाँ पर मिलता है फुल performance नहीं मिलेगा क्योंकि आप external use कर रहे हो तो थोड़ा performance कम हो जाता है तीसरी चीज़ यह long run के लिए बिल्कुल भी नहीं है अगर आप चाहो कि आप इसे बहुत time तक use कर लो तो ऐसा possible नहीं है क्योंकि games की जो demand है वो तो बढ़ती जा रही है आप बार बार अपना GPU तो upgrade नहीं कर सकते हैं और frankly speaking यह चीज़ इतनी fragile है कि long term पे मुझे इस पर थोड़ा doubt भी है at the end में यही कहना चाहूँगा कि अगर आपके अंदर curiosity है आपके पास पैसा है आपके पास PSU और ग्राफिस का रड़ ओड़ेड़ी है और आप try करना चाहते हैं अपने laptop पे तो आप जा सकते हो 3000 रुपय का बहुत costly भी नहीं है लेकिन long term और permanent solution यह नहीं है बेल तो दोस्ते इस वीडियो में आशा करता हूं अपको यह वीडियो चेला होगा होगा है अगर आपको यह वीडियो चेला वहाँ हो तो इस वीडियो को जल्दी से like करें subscribe करें हमारे इस channel को क्यों लोग लाते रहते हैं सब डेली ओसम कंटेंट तो हम तक देखने के लिए Thank You